सुप्रभाद बच्चों, डिवाइन इस्कुल से मैं मिनाक्षी वर्मा आपका डिवाइन इस्कुल की ओनलाइन क्लास में स्वागत करती हूँ आज हम सिखेंगे करसे कबूतर से लेकर के ना तक के वर्ण करसे कबूतर, खरसे खडगोश, घरसे गमला, घरसे गड़ी, ना तो आज सिखेंगे हम करसे कबूतर करसे कबूतर बनाने से पहले, स्लीपिंग लाइन बनाएंगे, एक स्टैंडिंग लाइन करेंगे, फिर एक बीच में स्टैंडिंग लाइन से, बीच में एक हाफ सर्कल बनाएंगे और फिर वापस इस लाइन को एज आफ सर्कल बनाना है हाफ सर्कल के बाद में फिर एक कोर कर्व करते हुए नीचे तक लेके जाना है और वापस देखेंगे हैं कर्व से कबुतर बनाना स्लीपिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन, हाफ सर्कल और कर्व करते हुए वापस लेके जाना है तो क्या बन जाएगा करसे कबूतर अब हम बनाएंगे करसे खडगोश स्लीपिंग लाइन, और हाफ सर्कल हाफ सर्कल बनाने के बाद में यहां से एक लाइन, नीचे की तरफ लेके जाएंगे फिर स्टैंडिंग लाइन, तोड़ा से इसको बहा निकालेंगे जो स्टैंडिंग लाइन है, उसमें एक हाफ सर्कल अंदर बनाएंगे तो क्या बन जाएगा, खर से खडगोश अब हम बनाएंगे गर से गमला, गर से गमला बनाने के लिए एक स्टैंडिंग लाइन, स्टैंडिंग लाइन, उसको हलका सा कर्ल करके, घुमा करके बिखेंगे फिर इसके पीछे एक को स्टैंडिंग लाइन बनाएंगे, तो क्या बन गया, गर से गमला once again sleeping line standing line उसको इस line से touch नहीं करके पहले ही इसको गुमा देंगे and standing line जो इसके आगे वाली line से बड़ी होगे तो क्या बन जाएगा घर से गमला अब घर से गड़ी बनाने के लिए हम बनाएंगे sleeping line half circle another half circle and standing line जो इसको टच करते हुए थोड़ा सा बहा निकलेगी वापस देखिए sleeping line half circle एक और half circle standing line जो टच करते हुए इस line को बहा निकल जाएगी तो क्या बन जाएगा घर से गड़ी अब हम बनाएंगे इन sleeping line चोटी सी line कीचेंगे standing फिसको half circle करेंगे फिर इसको घुमा करके वापस another half circle बनाएंगे और एक क्योट लगाएगे तो क्या बन जाएगा अना once again sleeping line and standing line हलकी सी standing line half circle and घुमा करके वापस half circle or dot बinned हम क्याह्ट Sampogना जा बनाए्पर